नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं TV20 NEWS पर अपने क्षेत्रों की ताजा तरीन खबरें। मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। देखते रहिए TV20 NEWS, बने रहिए हमारे साथ।
महाराष्ट्र राज्य के बजट सत्र में समाजवादी पार्टी के मुंबई महाराष्ट्र अध्यक्ष विधायक अबू आसिम आजमी ने राज्यपाल के भाषण पर चर्चा के माध्यम से राज्य में सीएए और एनआरसी के खिलाफ प्रस्ताव पारित करने की और मुसलमानों के लिए एजुकेशन पर हाईकोर्ट ने मंजूर किया हुआ पाँच प्रतिशत आरक्षण राज्य सरकार लागू करने की मांग की है। तथा उन्होंने लॉकडाउन के समय जिस तरह अस्पतालों ने लोगों को लूटा, इस बात पर तंज कसते हुए इस तरह की घटनाएं फिर से ना हो, इसलिए सरकार को आगाह करते हुए मालेगांव ब्लास्ट में जो प्रज्ञा सिंह पुरोहित और अन्य जो आरोपी थे उनके साथ सरकारी वकील रोहिणी सालियान इन्हें नरमी बरतने का दबाव डाला गया था। वकील परेशान है, एटीएस कोर्ट में नहीं जा रही है। सरकार से मांग की कि एटीएस कोर्ट में जाए, चार्जशीट के तहत गवाहों को लेकर जाए। यह मांग अबू आजिम ने आज सदन में की है। क्या कुछ कहा सुनवाते हैं।
माननीय सदस्य अबू आजमी।
अध्यक्ष महोदय, मैं आपका दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं, मशकूर और ममनून हूं कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया। अध्यक्ष महोदय, राज्यपाल साहब ने जब अपना भाषण शुरू किया तो उन्होंने कहा कि हमारी सरकार छत्रपति शिवाजी महाराज, महात्मा ज्योतिबा फुले, साहू महाराज, भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर साहब के वसूलों पर, उनके आदर्शों पर चलती है। हमने बहुत तालियां बजाई कि जब उनके आदर्शों पर चलेगी तो समाज के हर व्यक्ति को इंसाफ मिलेगा। अध्यक्ष महोदय, 55 पॉइंट उन्होंने दिया, 55 पॉइंट पे उन्होंने अपनी बातें किया। मैं अध्यक्ष महोदय, जो समाज 20-22% है माइनॉरिटी, उस पे सिर्फ एक ही पॉइंट बोला उन्होंने। और क्या कहा उन्होंने अध्यक्ष महोदय कि नौकरियों में माइनॉरिटी के परसेंटेज को बढ़ाने के लिए ट्रेनिंग स्कीम शुरू की जाएगी। हमारी सरकार ने शुरू किया है और पहले 2000 मिलता था, अभी 4000 दिया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, साहू महाराज, उन्होंने अपने राज्य में 50% बहुजन समाज के लिए रिजर्वेशन दिया था, पिछले तबकों के लिए, जिसमें माइनॉरिटी भी थी, मुसलमान भी थे। सरकार जब ऐसे महान पुरुषों के आदर्शों पर चलती है तो मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि एक समाज के साथ नाइंसाफी क्यों।
पिछले पाँच साल तक मुझे बहुत खुशी थी, कांग्रेस, एनसीपी, हम लोग सब इसी हाउस में चिल्लाते थे कि रिजर्वेशन दो, रिजर्वेशन दो। अध्यक्ष महोदय, शाबाश करने की जरूरत नहीं सर, मैं अपना काम कर रहा हूँ। बाबा साहब, बाबा साहब अंबेडकर जी ने कहा था पिछले तबकात को वेलफेयर स्कीम से नहीं बल्कि लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन चाहिए उसको। सर वो प्रोटेक्शन सिर्फ रिजर्वेशन से ही मिल सकता है। आज 22% माइनॉरिटी के लोगों की कोई बात ही नहीं कर रहा है। पिछली बार इतनी आवाज उठाई गई, नागपुर का सेशन हो, यहाँ का सेशन हो, बार-बार रिजर्वेशन दिया जाए, रिजर्वेशन दिया जाए, लेकिन जब से हमारी अपनी सरकार आई, अब तो हम अपनी सिग्नेचर से कर सकते हैं वो काम। अब किस बात की देरी है? अब तो रिजर्वेशन मिलना चाहिए। अध्यक्ष महोदय, जब ये जब ये मामला 2014 में आया था, अध्यादेश आया था, कांग्रेस ने बिल नहीं पास किया, लेकिन ये लैप्स हो गया और लोग गए कोर्ट में गए। ये बहुत सुनने की जरूरत है। कोर्ट में गए, कोर्ट ने कहा 5% रिजर्वेशन एजुकेशन में, 5% एम्प्लॉयमेंट पे। और हाई कोर्ट ने, सर लीगल कोई हिच नहीं है, हाई कोर्ट ने कहा कि 5% एजुकेशन में मुसलमानों को रिजर्वेशन दे सकते हैं, फिर क्यों नहीं मिल रहा है? मैं अपने तमाम साथियों से पूछना चाहता हूँ, जबान क्यों बंद हो गई? मतलब एक समाज को दबाएँगे, एक समाज के साथ नाइंसाफी करेंगे, तभी आप सत्ता में आएँगे। ये बहुत गलत हो रहा है। अध्यक्ष महोदय, मैं मांग करना चाहता हूँ कि, कि इस, इस सेशन के अंदर अब की बार ये बिल पास होना चाहिए। अध्यक्ष महोदय, इस देश के 13 राज्यों ने, बिहार जहाँ बीजेपी शामिल है नीतीश कुमार की सरकार के साथ, वहाँ भी एनआरसी और सीएए के खिलाफ हाउस के अंदर रेजोल्यूशन पास हुआ है कि हमारे राज्य में सीएए एनआरसी लागू नहीं होगी। मेरे मुख्यमंत्री जी ने भी कहा था, मैं डेलीगेशन लेकर गया था, सत्तार भाई सुन लो आप भी, और सबके सामने कहा था मेरे मुख्यमंत्री जी ने कि मेरे राज्य में सीएए एनआरसी लागू नहीं होगी। मैं हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहता हूँ कि इसी सेशन में उसको रेजोल्यूशन ला दो और कह दो कि भी हमारे यहाँ नहीं हो, कम से कम जो लोगों के अंदर एक भय है, एक डर है, वो डर उनका खत्म हो जाए। लड़ते रहेंगे, लड़ते रहेंगे। अध्यक्ष महोदय, अब बात हो रही थी कोविड की। अभी कोविड के लिए अभी जो है, हाँ ले रहे ले रहे ले रहे, आप चिंता ही मत कीजिए। अध्यक्ष महोदय, अभी मैं बता दूँ कि कोविड में क्या प्रॉब्लम हुआ। अध्यक्ष महोदय,
अबू इन लोग के पास मत देखो।
सरकार ने सरकार ने रूल पास किया कि आईसीयू के लिए और वेंटिलेशन के लिए कितना कितना फीस लेना, कितना पैसा लेना है। अध्यक्ष महोदय, मैं तो हैरान हूँ कि सरकार के हुक्म का पालन अस्पतालों ने किया ही नहीं। मेरा एक जनरल सेक्रेटरी प्रदीप दीक्षित नाम का बेचारा परेल में रहता था और उस, वो सिर्फ वो उसकी पत्नी दो ही लोग घर में थे। वो बीमार हुआ, उसने ग्लोबल अस्पताल में एडमिट हो गया। उसके पास पाँच लाख रुपए का इंश्योरेंस था, उसने इलाज कराया। उसकी बीवी आई कि पाँच लाख खत्म हो गया, डॉक्टर पैसे मांग रहे हैं, मैंने अपने पास से दो लाख दिया। फिर तीन दिन बाद आई, पैसे कम हो गए, फिर मैंने दो लाख दिया। अध्यक्ष महोदय फिर आई मेरे पास कि नहीं पैसे हैं, मैंने फिर पाँच लाख दिया, नौ लाख मेरे पास से दिया। अध्यक्ष महोदय, उस अस्पताल की बिल हो गई तैंतालीस, फोर्टी थ्री लाख पचपन पचास हजार रुपया। मैं गया सीधा, मैं जब बिल बढ़ने लगी तो मैं गया राजेश टोपे साहब के पास। मैंने कहा सर ये क्या हो रहा है, एक आदमी कितना पैसा दे सकता है, कहाँ से लाएगा पैसे? उन्होंने उसी वक्त मिस्टर इकबाल चहल कमिश्नर को फोन किया, अस्पताल से बात किया। मैंने एक गारंटी लेटर दिया कि आप इससे पैसे मत मांगना, ये अच्छा हो जाएगा, मैं पैसे पूरा दूँगा और आप जो है मंत्री महोदय और कमिश्नर महोदय इसकी गारंटी ले लो कि मैं पैसे दूँगा। अध्यक्ष महोदय, उन्नीस, साढ़े उन्नीस लाख, बीस लाख देने के बाद अभी भी उनको चाहिए तेईस लाख रुपया और मैं नहीं दे रहा हूँ, मेरे पास रोज एप्लीकेशन आ रहा है, इसके इंसाफ चाहिए। कितना पैसा कहाँ से लाएँगे लोग? और बहुत कोविड में काम हुआ है। हालत ये कि सौ फुट ग्लोबल, परेल का ग्लोबल, मेरे नाम उनका और चिट्ठी भेजना, वारंट भेजना।